आम श्री कृष्ण पर्मात्मने नमा श्रीमत भागवत कथा दृष्टान्त अने रहस्य राम जी विचारी रहिया छे के अहीं रहेश्टो अयोध्याती घना लोको मलवाव शे रगुनात्जी चित्रकुटनो त्याक करवा निश्चै करयो चित्रकुटना महान संत अत्री रुषिना आश्रम मा रगुनात्जी पधार्या छे त्राण गुन मा जे समाई नहीं ते अत्री चा परमात्मने मलवु होए तो अत्री निर्गुनी थमूज पड़े મनुष्य ત્રાણ ગુણ માં ફસાયલો રહે છે દિવસમાં રજોગુણ માં રાત્રે તકોં ગુણ માં अने भगवद भजन मां दय आद्र बने त्यारे सत्व बुन्दा। आ प्रमाने सत्व रज तम आ त्राण गुणों मां जीव हम्मेशा फसायलोर है छे। आ समझाववा रामायण मां त्राण दुष्ट्यान ताप्यां छे। विभीशान सत्व गुणनू स्वरूप छे। रावण रजो गुणनू अने कुम्ब करण तमो गुणलू। तमारू जीवन विभीशान जेवु होई तो मां जो के तमे सत्व गुणी छो। तमारू जीवन रावण जेवु होई तो मां जो के तमे रजो गुणी छो। जीव लायक थाए तो परमात्मा तेने मलवाई जाए जे त्रोण गुण ने ओलंगी निर्गुण परमात्मा साथे मनती संबद जोड़ी राखे तेने अत्त्री खहवाई छे अत्त्री रूशी ना धर्मपत्ली अनसुया महान पतिव्रत्ता छे अनसुया माये क्या तपस्चरिया करी छे अत्री रुषी वृद्ध खया चे गंगा असनान करवा जैशक्ता न थी अनसुया नी प्रार्थना थी मंदाकीनी गंगा अत्री रुषी ना आश्रम मा थी निकलिया चे अनसुया ये सिता जीना पुषकर वर्णन करया चे अनसुया जीये सिता जीने दिव्य वस्त्र आप्या चे के जे कदी मेला थता न थी बविश्यनी आ तयारी करी चे अत्री रुषी ने त्यां थी राम जी सुतिक्ष्ण ना आश्रम मा थी चे आ प्रसंग दिव्या चे आ सु प्रमातमानु अनुबव जने थयोचे, तेना जिवनमा संतोस अने शांती होईचे. मारे धक्षिना मा काई लेवू न थे सूतिक्षने बहु आग्र कर्यों त्यारे कईू तारामा शक्ती होई तो रामजी ना दर्शन मने कराव चे सूतिक्षने आजे रामजी ना दर्शन कर्या पचि तेवो रामजी ने कहे चे आगलनो रस्तो हूँ तमने बतावीश राम जी ये लक्ष्मन ने कहुँँँछे आ रस्तो बताववा आवता नती पोतानी प्रतिग्णा पूर्ण करवा माटे आवेशे सुतिक्ष्न राम जीने अगस्त्यना आश्रम मा लई जाईचे सुतिक्ष्न रुशी कहेचे गुरुजी आपने साश्रांग प्रणाम करूँछे आजे तमने राम जीना दर्शन करवा आवेचे अगस्त्य रुशी दोड़ता दोड़ता आवेचे राम जीना दर्शन करी अगस्त्य कृतार तथायाचे ते पची कहेऊं तमारी कृपा जी जी उपर होए ते तमने ओखी शकेचे जी तमने बराबर जाने चे ते तमारा थी अलग रही शक्तो नथे राम चंद्र जी ये आश्रम मा अस्तियो नो धगलो जोयो अगस्त्य रूसिये कईऊं राक्षसो रूसियो ने त्रास आपेचे मारे चे अस्तियो नो धगलो जोता मालिकनू रुदै भरायो चे हाथ उँचो करी प्रतिगनाली दी उँँ बदा राक्षसो नो विनाश करीचे ते पछी गोदावरीना किनारे पंचवटी मा मुकाम कल्यो त्यां गोदावरीना किनारे आश्रन बनाव्यो पंचवटी येटले पांच प्राण पांच प्राण मा परमात्मा विराजे चे संसार अरण्यमा जे भटके तेने शुपर्णखा रूप वासना मले चे रामजी शुपर्णखा ने आँखापता न थी, शुपर्णखा ए मोहनू स्वरूप छे, रावन नी ये बहन छे, बनीठनी ने रामजी पासे आवी छे, और ती विद्वा चतना जुठू बोले छे, अने कहे छे उन कुमारी छूं, आज सुधी मारे लायक वर मले न थी, ती ती कुमारी रही गई छूं, तमने जोता मारू मन माने छे, ते ती तमारी साथे लग्तन करवावी छूं, शुपर्णखा ए काम वासना छे, ए रामजी ए जोयूं, अने कहूं, तो जे वी कुमारी छे, ते मारो भाई लक्ष्मन पन कुवारों छे, तो एमनी पासे जा, हू तो तेने जखाई जाई शुपर्णखाए, पोतानु विशाल राक्षसी रूप धारण करियू। वासना पन सुपर्णखाणी जेम पहला सुंदर लागे, पची पोतानु पोत प्रकाशित करे छूं, लक्ष्मन जीये, सुपर्णखान नाकान कापी नाक्या, के खर, करे इयो! झाल झाल